जय माता दी मित्रों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ मित्रों आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मित्रों, आज मैं आपको एक शाबर मंत्र बताने वाला हूँ और ये शाबर मंत्र शत्रुओं से छुटकारा पाने के लिए है। इस मंत्र के जाप से आपके शत्रु कितने भी बलिष्ठ ही क्यों ना हो, उनका सर्वनाश हो जाएगा और वो नष्ट हो जाएंगे और इसके अलावा आप अपने शत्रुओं से छुटकारा पा जाओगे। बस आपको इतना ध्यान में रखना है कि इस मंत्र का प्रयोग करने से पहले आपको आपको ये ज्ञात होना चाहिए कि ऐसा तो नहीं है कि गलती आपकी है। समझ रहे हो ना मेरे कहने का मतलब आप, कि बाद में कहीं ऐसा ना हो कि आप किसी के साथ अहित कर बैठो, किसी का नुकसान कर बैठो और बाद में उसका कर्म फल आपको भोगना पड़े। क्योंकि देखिए मित्रों, इस यूनिवर्स में सब, इस यूनिवर्स में हम जैसा कर्म करते हैं वैसा ही फल हमें प्राप्त होता है। ठीक है, अगर आप किसी के साथ में अच्छा करोगे तो आपके साथ में अच्छा होगा, किसी के साथ में बुरा करोगे तो आपके साथ में बुरा होगा। तो ये ये प्रयोग करने से पहले, इस मंत्र का जाप करने से पहले ये सुनिश्चित कर लेना कि आपकी गलती नहीं होनी चाहिए, मतलब कि आपका कोई दोष ना हो। अगर सामने वाला आपको बेवजह परेशान कर रहा, बेवजह दुखी कर रहा, बेवजह सता रहा है, बेवजह आपको तंग कर रहा है, बार बार आपको नुकसान पहुंचा रहा है, या फिर चाहे वो तंत्र के माध्यम से हो, चाहे वो वैसे हो, कैसे भी किसी भी माध्यम से हो, तो आप इस मंत्र का निश्चिंत होकर के प्रयोग कर सकते हैं और आपके शत्रु का अहित हो जाएगा। यह मंत्र हनुमान जी का मंत्र है, हनुमान जी का शाबर मंत्र है और हनुमान जी की कृपा से आपके शत्रु का अंत हो जाएगा इस मंत्र से। ठीक है, अंत का मतलब ये होता है मित्रों कि आपके शत्रु को ऐसा सबक देंगे हनुमान जी कि वो दोबारा ऐसी गलती करने की कोशिश भी नहीं करेगा। ठीक है, भगवान की लाठी में मित्रों आवाज़ नहीं होती। भगवान जब किसी को दंड देते हैं तो ऐसा दंड देते हैं कि वो व्यक्ति किसी से कहने लायक भी नहीं रहता। इसीलिए आप किसी को बोलोगे तो क्या बोलोगे, ज़्यादा से ज़्यादा किसी को दो चार गालियाँ दे दोगे, किसी से लड़ाई कर लोगे, हाँ, किसी पे किसी से मारपीट कर लोगे, बेकार में नुकसान आप अपना ही कर बैठोगे। अगर सब कुछ भगवान के ऊपर छोड़ करके चलोगे तो ऐसा सर्वनाश भगवान करते हैं कि दुनिया देखती है। तो मंत्र सुनिए, मंत्र इस प्रकार है, शाबर मंत्र है और इस मंत्र को पहले आप लोग याद कर लेना, फिर इसका जाप करना। मंत्र सुनिए। ओम नमो कुणंत डफडल हुंग, एकला में वीर हनुमंत का चेला, पकड़ पकड़ पछाड़ू मस्तक फोड़ूं, सवा मण की जंजीर जड़ाऊं। इसमें इसके बाद में आपको शत्रु का नाम बोलना है। आन मेरे पग पड़े ना पड़े तो माता अंजनी का दूध हराम करे, गुरु की शक्ति मेरी भक्ति, फुरो मंत्र ईश्वरो वाचा। इसके बाद में आपको अपना नाम बोलना है।
मंत्र दोबारा सुन लीजिए। ओम नमो कुणंत डफडल हुंग एकला में वीर हनुमंत का चेला, पकड़ पकड़ पछाड़ू मस्तक फोड़ू, सवा मड़की सवा मड़की जंजीर जड़ाऊं, शत्रु का नाम आन मेरे पग पड़े ना पड़े तो माता अंजनी का दूध हराम करे, गुरु की शक्ति मेरी भक्ति, फुरो मंत्र ईश्वरोवाचा अपना नाम। ठीक है, ये मंत्र है, स्क्रीन पे भी आपका ये मंत्र चल रहा होगा, आप देख सकते हो आराम से। और मंत्र को याद कर लेना मित्रों, उसके बाद में प्रयोग करना। मंत्र का प्रयोग आपको किस दिन करना है देखिए, अमावस्या वाले दिन, अमावस्या वाले दिन से इसका प्रयोग आपको शुरू करना है। ठीक है, जिस दिन काली रात होती है और उस दिन आपको ये प्रयोग करना है। और रात्रि काल में इसका प्रयोग आपको करना है कितने बजे के बाद में, नौ बजे के बाद में। ठीक है, आठ नौ बजे के बाद में जब पूरी तरीके से रात्रि का प्रारंभ हो जाए और शाम का वक्त समाप्त हो जाए, संध्या काल समाप्त हो जाए, रात्रि काल का प्रारंभ हो, यानी कि चौथा पहर चल रहा हो, तो उसमें आपको क्या करना है कि रुद्राक्ष की माला ले लेनी है आपको। और मंत्र तो आप याद कर लोगे पहले ही, तो माला लेकर के इस मंत्र का आपको कितनी बार जाप करना है, 108 बार। ठीक है, 108 बार इस मंत्र का आपको जाप करना है। आपको इसमें समय लग सकता है, आधा पौना घंटा आपको लग जाएगा क्योंकि बड़ा मंत्र है। और 108 बार आपको जाप करना है और 21 दिनों तक आपको ये प्रोसीजर रिपीट करना है। ठीक है, 21 डेज। तो 21 दिनों तक आप ये करोगे, उसके बाद में आपको छोड़ देना है। फिर आपको बस खाली इंतज़ार करना है, इंतज़ार करना और ख़ुद देखना कि आपके शत्रु का क्या हाल है। उसके बाद में आप देखना हनुमान जी की कृपा से आपके शत्रु का खुद ब खुद अंत हो जाएगा, खुद ब खुद उसको सबक मिल जाएगा। तो इसमें मित्रों आपको करना क्या है कि जब आप इस मंत्र का जाप करोगे तो मंगलवार को आपको प्रसाद जरूर चढ़ाना है हनुमान जी को। ठीक है, एक तो आप जिस दिन इस मंत्र का जाप शुरू करोगे उस दिन प्रसाद चढ़ाना हनुमान जी को, यानी कि अमावस्या वाले दिन, उस दिन आपको चढ़ाना है। और बीच में जितने भी मंगलवार पड़ेंगे, जितने भी मंगलवार यानी कि 21 दिन तक, जैसे कि अमावस्या से लेकर के 21 दिनों तक जितने भी मंगलवार पड़ते हैं, 1, 2 या 3, उन मंगलवार को हनुमान जी को प्रसाद चढ़ाना है और पहले दिन चढ़ाना है। ठीक है, बस खाली इतना ही काम करना, आपके शत्रु को हनुमान जी अवश्य सबक सिखाएंगे और उसको उचित मार्ग दिखाएंगे। ठीक है मित्रों, आशा करता हूँ मित्रों जो जानकारी मैंने आपको दी आपको अच्छी लगी होगी, आपको पसंद आई होगी। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। इसी तरह की जानकारी मैं आपको देता रहूँगा। मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। जय माता रानी की।